Hey guys, welcome back to my channel life captured with Priyanka. तो गाइस आज मैं बनाने वाली हूँ ये बेसन का हलवा। और बेसन का हलवा हमारे घर में बहुत ही रेयर बनता है। रेयर का मतलब मुझे याद भी नहीं है लास्ट मैंने कब बनाया होगा। लास्ट मैंने शायद दो तीन साल पहले बनाया होगा। और मुझे ना बेसन का हलवा बनाने में बहुत ही ज़्यादा बहुत टाइम लगता है, तो इस चक्कर में मैंने कभी बनाया भी नहीं और मुझे ख़ास पसंद भी नहीं था। तो काफ़ी टाइम बाद बना रही हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपनी बेसन के हलवे की Recipe. यहाँ मैंने लिया ये नॉन स्टिक कढ़ाई और इसमें मैंने लिया एक चम्मच घी। नॉन स्टिक कढ़ाई मुझे इस चीज़ में अच्छी लगती है, इसमें ना आप कुछ भी बनाओ तो चीज़ जलने का डर डर नहीं रहता और जो तली पे चीज़ें लग जाती हैं ना लोहे वाली कढ़ाई में, तो वो यहाँ डर नहीं रहता और आपको लगातार यहाँ खड़े रहने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। और यहाँ मैंने लिया है आधा कटोरी बेसन बेसन लिया है मैंने। एंड इनको, इसको अच्छे से हमें ब्राउन करना है, मतलब जैसा आप कलर रखना चाहते हो। अगर आप डार्क ब्राउन ज़्यादा करना चाहते हो तो आपको ज़्यादा भूनना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप थोड़ा वैसा रखना चाहते हो तो आप मतलब खुशबू आनी चाहिए, तब समझो कि आपका जो बेसन है वो अच्छे से भुन गया है। एंड उसके बाद जो आप देख रहे हो यहाँ भी इस टाइम मैंने बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं किया है, ये सारा घी देसी घी है। तो आप इसमें ना जितना देसी घी यूज़ करोगे उतना ही ये टेस्टी होगा। उसके बाद मैंने यहाँ ऐड की है शुगर। शुगर आप जैसा खाते हो आप वैसा शुगर इसमें डाल सकते हो। तो अभी शुगर मैं थोड़ी ही डालूँगी, बाकी मैं बाद में देखती हूँ, अगर मुझे कम लगी तो मैं बाद में ऐड कर दूँगी। और अभी मैं यहाँ पानी ऐड नहीं करने वाली, मैं यहाँ डालूँगी मिल्क ये, और आप चाहें तो पानी भी डाल सकते हो। तो मैंने अभी यहाँ फ़िलहाल मिल्क डाला है और मैं पानी भी डालूँगी इसमें, क्योंकि इतनी दूर से काम चलने वाला है नहीं, तो मैं यहाँ पानी भी ऐड करूँगी। बाकी मैं देखती हूँ हल, हलवा जो है वो कैसा रहता है। और जैसे ही मैंने दूध डाला ना तो जो बेसन था वो बहुत ही ज़्यादा थिक हो गया, तो मुझे डालना पड़ेगा। और जब भी आप हलवे में पानी डालो तो हमेशा गर्म करके डालो, चाहे कोई सा भी हलवा बनाओ आप, चाहे सूजी का बनाओ चाहे आप बेसन का बनाओ, हमेशा गर्म पानी डालना चाहिए। उससे होता क्या है, जो उस हलवे में लम्स नहीं पड़ते हैं, तो ये फ़ायदा होता है गर्म पानी डालने से। एंड उसके बाद यहाँ मैंने पानी गर्म होने पहले ही रख दिया था और फिर मैं इस पानी को अच्छे से और बेसन को अच्छे से मिक्स कर लूँगी हलवे में, मतलब जो है इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। और मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसको। एंड आप देख सकते हो कि जो फिर से ये बहुत ज़्यादा थिक हो गया है, तो मुझे पानी थोड़ा और ऐड करना पड़ेगा। और आप ना एक साथ में पानी एक साथ में पानी मत डालना धीरे धीरे डालना और पानी थोड़ा सा ना आप गर्म करके ज़्यादा सा पानी गर्म करके रखना ताकि जब आपको लगे कि हाँ थोड़ा और डालने की ज़रूरत है तो आप उस टाइम डाल सको। तो देख सकते हो आप कितना थिक हो गया तो मैं थोड़ा सा पानी और डालूँगी, मुझे चीनी भी डालनी पड़ेगी। यानी यहाँ मैंने लिए थोड़ी सी और चीनी, वो मैंने यहाँ डाल दी है। और मीठा जैसे आपके घर में खाते हैं आप वैसा डाल सकते हो, बट अगर आप हलवा बना रहे हो तो फीका तो नहीं अच्छा लगता, थोड़ा मीठा ही अच्छा लगता है। इससे अच्छा है कि आप खाओ मत, अगर आप मीठा कम रखना चाह रहे हो तो खाने का मतलब ही नहीं है हलवा। एंड उसके बाद बहुत ज़्यादा थिक हो गया था। उसके बाद फिर मैंने थोड़ा पानी और लिया और ये दूध का भगोना था तो मैंने इसी में पानी गर्म कर लिया और ये पानी मैंने इसमें सारा डाल दिया। उसके बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। एंड उसके बाद देख सक देख सकते हो ये जो हलवा है वो हमारे इस फॉर्म में आ चुका है। मतलब अच्छे से जो पानी और जो बेसन था वो अच्छे से मिक्स हो चुके हैं एक दूसरे में। एंड उसके बाद मैं यहाँ थोड़ा सा घी और ऐड करूँगी। बनने के बाद आप ना थोड़ा सा घी और डालना उसमें तो उसका जो टेस्ट है और भी अच्छा होता है। एंड मैं इतना इतना पतला रखूँगी हलवा आ, क्योंकि थोड़ा ना रखने के बाद ये थोड़ा सा थिक और हो जाएगा तो इतना ठीक है। और फिर उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी ये ड्राई फ्रूट्स। आप अगर खाते हो तो डाल सकते हो, नहीं खाना चाहते हो तो आप स्किप भी कर सकते हो। तो पहले तो मेरी बेटी नहीं खाती थी बट अब उसको बहुत ज़्यादा पसंद आने लगे हैं तो मैं इसलिए इसमें ऐड कर दिए मैंने ये कुछ ड्राई फ्रूट्स। और कुछ मैं बाद में जब इस उसमें सर्व करूँगी तो फिर उसके ऊपर से मैं थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए इसमें डाल दूँगी ये। एंड इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है और बस ऑलमोस्ट हमारा जो हलवा है वो बन के तैयार हो चुका है। और बस मुझे जो कलर था ना वो मुझे मुझे ऐसा लग रहा था कि थोड़ा ये कम होना है। और उसके बाद हम इनको कर लेंगे एक एक नहीं तीन मेंबर है हमारे घर में तो तीन बोल में हम कर लेंगे इनको ट्रांसफ़र। और मुझे कलर बस वही था कि मुझे ऐसा लग रहा था कहीं ये कच्चा ना रह गया हो बेसन, मुझे लगता था कि मुझे मुझे ये लग रहा था कि कम होना है। तो लेकिन गाइस इतना टेस्टी बना था और इसके बाद किट्टू को इतना पसंद आया ये बेसन का हलवा कि उसने फ़र्स्ट नंबर पे उसका ये बेसन का हलवा आता है, सेकंड पे आता है उसका गाजर का हलवा, थर्ड पे आता है उसका सूजी का हलवा। एंड ये ऊपर से गार्निशिंग के लिए मैंने ये ऊपर से भी थोड़े से ये बचा लिए थे ड्राई फ्रूट्स और मैं थोड़े ही थे बट मुझे ना काटने की दोबारा हिम्मत हुई नहीं तो मैंने जो थे वही इसके ऊपर डाल दिया एंड तैयार है हमारा बेसन का हलवा। आप देख सकते हो। और ये ना बड़ा फ्लफी फ्लफी लग रहा था, जब किट्टू भी बोली थी मम्मा बड़ा फ्लफी फ्लफी है ये, उसको बहुत पसंद आया।
तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। और जब ये वाली मुझे काफ़ी अच्छा मतलब ये हलवा मुझे काफ़ी अच्छा लगा और हमारे घर में तीन बार और बन चुका है ये हलवा। तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करके देखना है। और वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।